काली पूजा दीपावली और महापर्व छठ को शांतिपूर्ण संपन्न कराने को लेकर शांति समिति की बैठक आयोजित। जिले संग्रामपुर थाना क्षेत्र में दीपावली काली पूजा और लोक आस्था का महापर्व छठ को शांतिपूर्ण एवं सौहार्दपूर्ण वातावरण में संपन्न कराने को लेकर मंगलवार को थाना परिसर में शांति समिति की बैठक आयोजित की गई है, जिसकी अध्यक्षता थाना अध्यक्ष तारकेश्वर कुमार सिंह ने किया। बैठक में प्रखंड विकास पदाधिकारी अनीश रंजन मुख्य रूप से उपस्थित थे। शांति समिति की बैठक में उपस्थित थाना क्षेत्र के गणमान्य एवं जनप्रतिनिधियों ने दीपावली, काली पूजा और छठ पर्व के दौरान अपने अपने क्षेत्र की समस्याओं एवं व्यवस्थाओं से पदाधिकारी को अवगत कराया। विदित हो कि प्रखंड क्षेत्र में नौ जगहों पर काली जी प्रतिमा स्थापित कर काली पूजा मनाई जाती है, जहां तीन दिनों तक भव्य मेला का आयोजन किया जाता है। इस दौरान कहीं-कहीं सांस्कृतिक कार्यक्रम का भी आयोजन किया जाता है। प्रखंड विकास पदाधिकारी में बैठक में उपस्थित पूजा समिति के सदस्यों को कहा कि काली पूजा में विसर्जन के दौरान डीजे पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध रहेगा। अगर कहीं भी विसर्जन के दौरान डीजे बजाने की शिकायत मिलती है तो संबंधित पूजा समिति के अध्यक्ष एवं सदस्यों पर कानूनी कार्यवाही की जाएगी। थाना अध्यक्ष ने जानकारी देते हुए बताया कि पूजा के दौरान विधि व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए पुलिस बल की तैनाती एवं गश्ती लगातार जारी रहेगी, जिसमें पूजा समिति के सदस्यों के सहयोग अपेक्षित है। उन्होंने कहा कि विसर्जन का रूट चार्ट आवेदन में संलग्न कर कर थाना में जमा करें। साथ ही प्रतिमा विसर्जित करने वाले तालाब, पोखर, नहर जहां अत्यधिक गहरे पानी है उसे जगह को चिन्हित कर इसकी सूचना प्रशासन को दे। वहीं इस मौके पर जदयू प्रखंड अध्यक्ष कमलनयन सिंह, नंदकिशोर यादव, कृष्णदेव शाह, दिनेश यादव, मुकेश सिंह, सचिन कुमार, विपिन बिहारी सिंह, नीतीश राणा, अशोक यादव, पिंटू मंडल, भुवनेश्वर मांझी, राकेश कुमार रोशन उर्फ बमबम, शिवम यादव, विनय सिंह, धर्मेंद्र सिंह, सुनील दास, गुड्डू सिंह सहित क्षेत्र के गणमान्य जनप्रतिनिधि एवं पूजा समिति के सदस्य उपस्थित थे।